मित्रों आप सभी जानते हैं कि भारती राजनीत के चिर युवा और चिर व्याकुल नेता के पीछे उनमत चिर विग्न संतोशी पार्टी किसी भी अच्छे से अच्छे अनुष्ठान में विग्न उत्पन करके कैसे संतोश प्राप्त किया जा सकता है उस प्रवित्त की परच अवसर के साथ खड़े न होकर उसका बहिशकार करते हैं अभी हाल में आपने देखा चंद महिने पहले की बात है पिछले वर्ष की नई संसत भवन के उधगाटन का बहिशकार किया नई संसत भवन डेड़ सो वर्षों तक चलेगी इसका भारती जनता पार्टी अत्वा प् भारत के कर संदचना में टैक्स स्ट्रक्चर में एतिहासिक पैरडाइम शिफ्ट हुआ उसका बहिशकार किया जी ट्वेंटी अभी अभी हुआ पहली बार ऐसा हुआ कि 20 राष्टा ध्यक्ष और दुनिया के सबसे शक्तिशाली 20 देशों के राष्टा ध्यक्ष भारत में जाए क्योंकि मैं पुनह विरंबरता से कह दू कि नॉन एलाइन समिट भी हुआ था पर नॉन एलाइन समिट उसमें वर्ल्ड का पावर सेंटर नहीं माना जाता था जी ट्वेंटी इस कंसीड़ इस पावर सेंटर उसमें महामहिम राष्टपत की द्वारा दिये गया भोज का भैशकार किया भारत की शक्ति का कितना बड़ा उद्वाव था हमारे पूर्व राष्टपती रामनात कोविद जी और द्रोपदी मुर्मू जी के अभीभाशन का भैशकार किया जबकि वो हमारे राष्ट के प्रथम नागरिक है परन तो ये एक संयोग की बात थी देख 2004 के बाद 2009 तक नहीं होता था क्यों कॉंग्रेस ने भैशकार किया था कारगिल विजय दिवस का भारती जंता पार्टी के प्रकर पित्रोत के बाद आदे अदूरे मन से रस्मत आएगी के लिए 2009 के बाद शुरू किया और अब हम उसको गर्व के साथ बनाते हैं जब मई 1998 मे पोकरन विसफोर्ट हुआ अटल विहरी बाचपेई जी की सरकार के नितुर्त में कॉंग्रेस ने दस दिन तक बयान ही नहीं दिया और फिर उसके बाद भी नकारत प्रकार की प्रक्रियाएं जबकि भारत ने पहली बारे कहा था कि we have declared now we have become the nuclear state कितना बड़ा एथियासिक प अमारों का भहिशकार कर दिया इसी भहिशकार भहिशकार के चलते हुए जनता भी कमशा उनको सत्ता से भहिशक्रत करती चली जा रही है परंत उनकी बुद्धी परिश्क्रत होने का नाम नहीं ले रही है आज जब आयोध्या में श्री राम नला विराजवान की प्राण प नहां कॉंग्रेस ने अपनी उसी प्रवत्ति के नुरू क्योंकि ये भारत की इतिहास का इतिहासिक पल है यदि आजादी आठ सो साल की गुलामी के बाद हमें मिली थी 1947 में यदि भी कॉंग्रेसी कहते हैं 200 साल की गुलामी हम कहते हैं 800 साल की गुलामी तो ये 500 साल के संघर्ष के बाद भारत का वह स्वाभिमान उभर कर सामने आने जा रहा है जिसके की लिए सरदार पटेल ने कहा था सोमनात मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की समय कि जब जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो सोमनात की अट्टालिकाओं ने आकाश कुछ हुआ था और उस अवसर पर यहां एक बात और इसपश्ट करना चाहता हूँ कॉंग्रेस अपनी प्रवित्ति की अनुरूप है मैं आप लोग के सुलब संग्यान के लिए कोट करना चाहता हूँ कि जब सोमनात मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो जबहलाल नहरूजी ने 24 अपरेल 1951 को जाम सहद दिग्विजे सिंग जो कि उस समय सौराष्ट के प्रमुक थे यानि लाइक टेक्निकली दे चीफ मिनिस्टर और उन्होंने जब इन्वाइट किया तो नहरूजी ने क्या लिखा था मैं बताना चाहता हूँ इसलिए कि कॉंग्रेस उसी परमपरा में चली आ रही है उन्होंने लिखा कि इस कठिन समय में समारो के लिए मेरा दिल्ली से आना संभव नहीं है पर आगे महत्पून बात लिखी इस समारो के बारे में मैं अपने विचार साफ कर देना चाहता हूँ मैं इस पुनरुत्थान वाद से बहुत परेशान हूँ मेरे लिए बहुत कष्टकारक हैकि मेरे राष्ट्रपती और मेरे कुछ मंत्री और राजप्रमुक के नाते आप सूमनाथ के इस समारो से जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि मेरे देश की प्रक्रतिके यानुरूप नहीं है ये 24 अप्रेल 1951 सोर्स है सेलेक्टेड वल्क्स अफ जवाल अनहरू सिरीस 2 वॉल्यूम 16 पार्ट 1 बस वही तो परंपरा थी उसके बाद इंद्रा जी के जमाने में गोरक शक्स संतों पे गोलियां चली इंद्रा जी के जमाने में 1976 में जब रूटीन खुदाई में राम मंदिर के खंबे निकल लए थे तो वामपंति त्यास कारों के दवाओं में रुकवा दिया गया राजीव जी के जमाने में कारसेवकों के हत्या करने वालों का समर्थन हुआ पीवी नरसिमाराओ जी के जमाने में पता नहीं क्या क्या हुआ वो आपको पता है और सुनिया जी के जमाने में आते आते राम कालपनिक होने का हलफ नामा तक हो गया यानि यह बहुत साफ है कि यह प्रवत्ति जो आज कॉंग्रेस ने दिखाई है एक मौका था कि आज आप अपने को बदल कर दिखा सकते थे परंतु आपने ऐसा नहीं किया परंतु मैं एक और बात इसपश्ट करना चाहता हूँ यह नहरू की कॉंग्रेस है यह गांधी की कॉंग्रेस नहीं है क्योंकि महात्मा गांधी का तो राजनेतिक दर्शन था राम राज्य महात्मा गांधी का नित्य का भजन था रगुपति राघव राजा राम महात्मा गांधी की समाधी पे लिखा हुआ है हे राम और आज उस राम राज जी की प्राण प्रतिष्ठा का प्रारम्ब हो रहाए श्री गणेश हो रहा है और आप उसके साथ नहीं खड़े हैं इसका मतलब बहुत साफ है कि ये गांधी की कांगरेस और नहरू की कांगरेस का अंतर भी बिलकुर साफ हो गया है और आज इस अवसर को जो इन्होंने अपने हाथ से गवाया है ये कॉंग्रेस के अंदर का भारती ये संस्कृती हिंदू धर्म और हिंदुत के पृति जो विरोध है उसको दर्शाता है अब बताइए इससे अदा क्या होगा कि शीराम जन्भूमी केस में जो बाबरी मस्जित पक्ष के पक्षकार इकबाल अंसारी थे उनको इन्वाइट किया गया है ये हिंदु धर्म की महान उदारता के परमपरा के अनुरूप है गोली चलाने वालों को भी इन्वाइट किया बताइए वो आने को तैयार है जो मुख्य पक्षकार थे मगर चंद कटरपंथी वोटों की तिजारत की गला काट प्रतिसपरधा में कॉंग्रेस और कॉंग्रेस गोत्र के सारे दल कॉंग्रेस की परमपरा के सारे दल आज हाहाकार मचाने को तैयार है तो आपने गिंदी में कहवत सुनी होगी न कि मुद्दई सुस्त गवाचुस्त यहां तो मुद्दई साथ में आके खड़ा हो गया है मगर इसके बावजूद इन लोग के मन में अभी भी वहलोभ दिखाई पढ़ रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि एक कहवत होती है कि राम नाम कड़वा लगे और प्यारा लागे दाम तो दुविधा में दोनों गए न माया मिली न राम इस पश्ट कर देना चाहता हूँ इस प्राण प्रतिष्ठा का बहिश्कार करके कॉंग्रेस पाइटी और कॉंग्रेस की परंपरा कॉंग्रेस गोत्र के जितने दल है उन्होंने इस पश्ट कर दिया है कि वो राजनैत्रिक दृष्टी से निश्पान तो होते ही जा रहे थे अब उनकी प्रतिष्ठा भी समाप्त हो गई श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रतिया आपके मन में जो भी इर्षा है द्वेश है इन्फिरियाटी कॉंप्लेक्स है उसको लेकर आप भारत के विरोध तक चले जाते थे आज भगवान के विरोध तक चले गए इसलिए मैं ये भी स्पश्ट करना चाहता हूँ कि एक बार फिराम जनभूमी ट्रस्ट ने जब इन्वाइट किया था तो उन्हें सद्बुद्ध आई होती तो शायद वो अपने पूर्व कर्मों का परिशकार करने के लिए आ जाते है वैसे कॉंग्रेस पार्टी के अंदर ही कई नेता इसका विरोध कर रहे है क्योंकि शायद उनके मन में ये भी हो उज़े पुराना भज़न है ना मैली चाधर ओड के तेरे द्वार पे कैसे आऊ क्योंकि इतने पाप किये हुए हैं उन्होंने पर उन्हों आज उस पाप के परिमारजन का अवसर था वो भी आपने छोड़ दिया है तो इसके लिए मैं रामचरीद मानस की एक चौपाई कहता हूँ कि आकाश से जल मतब जो बादल है अमरत तुल्य जल क्योंना बरसा दे बेंत का जो वरक्ष होता ना उस पर फूल नहीं उकते कभी बेंत पर फलो फूल नहीं आते बैंबू जिसको कहते हैं उसी प्रकार विरंच अर्थात ब्रम्हा जी के जैसा भी आपको योग्य गुरू मिल जाए फिर भी जो मूर्ख लोग होते हैं इसे शब्दशाना कहा जाए मूर्ख लोग होते हैं उनके हरदे में चेतना नहीं उत्पन होती तो कहा गया है जदपि सुधा बरसही जलद फूलही फलही न बेद जो गुरू मिलही विरंच चिसम मूरक हरदे न चेत इस कहरण से उनके हरदे में यह चेतना नहीं आ पा रही है पर अन्तु मैं पुना इस पश्ट करना चाहता हूँ कि हर एतिहासिक अवसर का विरोध करते करते कॉंग्रेस ने आज भारत भारतियता कि स्ष्टतम मूल्यों के पृतीक भगवान श्री राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का बहिश्कार करके यह दर्शा दिया है कि उनके लिए राजनीती और राजनीती में भी कटर पंत की राजनीती हम किसी समुदाय की बात नहीं करें कटर पंत की राजनीती अधिक महत्वपून है और राष्ट्र के आदर्ष और प्रेणा कम हत्पून है इसलिए मैं यह भी कहना चाहूंगा कि भगवान राम वो आदर्ष है जो सभी मत्संपरदायों के लोग बांगते है दुनिया का सबसे बड़ा बौद देश थाइलेंड का राजा टाइटिल होल करता है किंग रामा दे टेंथ सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडोनेशिया में पृतिशत के हिसाब से भारत से यदा रमायन होती हैं पात्र मुस्लिम होते हैं लगबक साथ प्रत्यत देश जहां लोग जहां नास्तिक हैं वहां साउथ कोरिया की लेडी मानती है कि उसका वंश परंपरा भगवान राम से है परंतो अफसोस की बात यह है कि यहां पर जो लोग अपने को गांधी का स्वेंभूत रादिकारी कहते हैं वो इसके विरुद्ध खड़े हैं अफसोस की बात यह है कि आज तक उन्हों ने अपने बाकी कर्मों के लिए कभी माफी नहीं मांगी है मगर यहां पर उनको विरुद्ध नजरा रहा है तो इसलिए मैं इस पश्ट रूप से कॉंग्रेस से कहना चाहूंगा कि आप इसके द्वारा यह साफ इस पश्ट कर दीजिए कि अब आप अपने पुराने बयान पे कायम है कि नहीं श्री पीवी नर्समाराव ने दिसंबर 1992 में कहा था नहीं वह तथा कतित मस्जिद दुबारा बनवाएंगे वो बयान से तो भहिशकार किया नहीं अपना विड्रॉ किया नहीं और इससे विड्रॉ कर रहे हैं यह दर्शाता है कि कॉंग्रेस के अंदर की मूल प्रवत्ति क देखिए यह आयोजन श्री राम जन्भूमी ट्रस्ट के द्वारा हो रहा है और भगवान के द्वार पर अपना पराया किसको नजर आता है भगवान के द्वार पर इस दल और उस दल का कौन नजर आता है परन्तु हमने तो कभी नहीं कहा कि शिराम जन्भूमी के विरोध में आपके नेता वकील का चोला उड़कर खड़े होते थे इसलिए इसका किसी संगठन विचार से कोई मतलब नहीं यह भारती यह संस्कृती भारती यह परंपरा के श्रेशतम मुल्यों का प्रतीक है इसलिए इसके बारे में वो करना सिर्फ एक बहाना ढूनना है जैसे किसी को कोई कारिण न करना हो तो वो बहाना ढूनता है कि किस आधार पे हम इस चीज के में अवरोध उत्पन करें तो चूंकि यह सदा सरवदा से अवरोध उत्पन करते रहे थे तो अंतिम समय पे भी कुछ ना कुछ विग्न उत्पन करने का प्रयास कर रहे है परंतवा पाश्वास रहिए महान भारत की विकास यात्रा की प्राण प्रतिष्ठा मोदी जी के नेत्रतों में हो चुकी है और अब भारत के सांस्कृतिक उत्थान और सांस्कृतिक गौरव की प्राण प्रतिष्ठा और सांस्कृतिक स्वाविमान की प्रांट प्रतिष्ठा शीरामजन मुहमी ट्रस्ट के द्वारा इस कारिक्रम के द्वारा हो रही देखिए ऐसा है कि चौपाई है सकल पदारत है जगमाही कर्म हीर नर पावत नहीं तो सभी अच्छे-च्छे अवसर संसार में उपलब्ध हैं पर उन्तों कुछ लोग जो अपने कर्म से हीन होते हैं उन्हें प्राप्त नहीं होता इसलिए हर एतियासिक अवसर भागीदार बनने किसे कॉंग्रेस वंचित रहती है और उसका विरोधी के रूप में खड़ी हो जाती है देखे ऐसा है कि कुछ लोग चंद विदेशी इतिहासकारों के दारा पढ़े गए इतिहास के से उनके दिमाग इतने भरे हुए हैं कि उसके लिए क्या कहा जाए वैसे तो उनसे अगर पूछा जाए कि कौन सी किताब में लिखा है तो बता नहीं पाएंगे तो उन ने वतन पर सदियों तक है रही हुकूमत गैरों की लेकिन कुछ चेहरों पर अब तक धूल है उनके पैरों की ये लोग उसी केटेगरी के हैं देखिए यही तो प्राब्लम है कॉंग्रेस सत्ता में रहे या पृतिपक्ष में रहे वो खातों का लिंक जो है हमेशा गलती होता है यहां से दिया जाता था पता नहीं खाते विदेश में होते थे वहां पहुंच जाता था उन नैशनल हेराड का दिया गया हो पाउन से खाते में पहुंच गया जाके तो इसमें कोई आश्यर जनक बात नहीं है, ये तो इधर का माल उधर और उधर का माल इधर करने वाली कॉंग्रेस की पुरानी प्रवित्ति के अनुरूप है एकता का दंब भरने वाले अब बटवारे के नाम पे विखराओ की तरफ बढ़ रहे हैं तो अब वो अलग-अलग रहा पे तो पहले भी अलग थे तो शायद उनके दलों के लिए ये पंक्ती उचित लगती है कि आईने के सौ टुकड़े करके हमने देखे हैं एक में भी तनहा थे, सौ में भी अकेले हैं तेंक यू